महराष्ट के औरंगाबाद जिले के लासूर में एक व्यापारी ने अपनी बेटी की शादी में गरीबों को घर तोफे में दे कर शादी में फिजूल खर्ची करने वाले अमीरों के लिए एक मिसाल पेश की है बिजनस्मेन अजय मुनोत ने 90 मकान बनवाए और सभी मकान अपनी बेटी श्रया की शादी में गरीबों को तोफे में दे दिये ये मकान उन्होंने बेटी की शादी में होने वाले खर्चे को बचा कर बनाये है वन रूम किचन वाले इन घरों की कॉलोनी को दो एकर जमीन पर दो महीने में बनाया गया है और इनके निर्माड में तकरीबन डेड़ करोड रुपे का खर्चा आया है अजय का कहना है कि रोटी और कपड़े की जरुवत तो सभी की पूरी हो जाती है लेकिन बेघर गरीबों के लिए घर का सपना बड़ा होता है शादिया तो बहुत होती है आदमी खर्चा करता है तो अपना इसा सोचना चाहिए कि दुनिया बहुत बड़ी है और आपका अपना कुछ कर्तवे होता है सभी के पृती और हम एक रूरल एरिया से हम लासूर गाव जो गाव है वहाँ से है तो हमारे सभी लोगों से रिलेशन थे और उन्होंने यह सुझा उदिया हमको भी ठीक लगा हमने चर्चा किया घर में कि बहुत क्या करना चाहिए तो हमने सोचा कि सही है सही मायने में अन्न वस्त्र निवारा जिसे कहते है आदमी अन्न दे सकता है वस्त्र थोड़ा उसके उपर रहता है वो दे सकता है निवारा नहीं दे सकता तो हमारा भी समाज के प्रति कुछ करता हुए है